CBSC Intermediate का परिणाम शनिवार को खोसित हो गया गोरकुल में GN National Public School के अमन कुमार पांडे ने 97.2 फिसद अंग प्राप्त कर जीले में पहला इस्थान प्राप्त किया है वहीं दूसरा इस्थान GN के ही आदश पालवा RPM Academy की सिमरन चौरसिया को संयूत रूप से दूसरा इस्थान मिला है दोनोंने 97 फिसद अंग अरजित किये हैं तीसरा इस्थान GN National के शातर सिर्जन शर्मावा हर्श प्रकासगिरी को संयूत रूप से मिला है उन्होंने 96.8 फिसद अंग प्राप्त किये हैं लड़कियों में RPM की सिमरन जीले में सिर्फ पर रही है CBSC ने दोपहर बाद साड़े 12 बजे इंटर्मीडियर की परिशा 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 दे थी विद्यारती परिशा परीणाम घोसित होने के बाद अपना परीणाम देखने में लग गए किसी ने साइवर कैफे जागर नमबर देखा तो किसी ने मोबाईल पर भी परीणाम जान लिया विद्याले ने भी बच्चों को परीणाम बताने की वेवस्था की थी अच्छी यंग पाने वाले विद्यार्थी अपने स्कूलों पर पहुँच कर अपनी खुशी मनाई विद्यालों के टॉपर को शिक्षकों ने मिठाई खिला कर बधाई दी गोरकपो जीले के टॉपर अमन कुमार पांडे ने गोरकपो नियूस से बात करते हुए बताया लड़कियों में आरपियम के सिमरन जीले में सिर्स पर रही है मम्मी पापा की और टीचर्स की खुद की मैनत भी है खुद की मैनत भी है पनी चाय की दुकान है मतलब जो अभी 11 में उनके लिए है कि 11 और 12 शुरू सही बहुत अच्छे से पड़े वरना 12 शाय कर नहीं पाएंगे मतलब शुरू सही ध्यान देना पड़ेगा उनको अगर माली जी 11 खराब भी हो गया तो 12 में भी शुरू सही अगर ध्यान देंगे तो कर सकते हैं अच्छा मेरा नाम अमन कुमर पांड़े और मैं जी एन निशनल पब्लिक स्कूल का चात्र हूँ इस साल 12 के परिच्छा उप्तिविड किया है मैंने और मेरी प्रारंबिक सिछा बैतालपूर दिवरियां से हुई थी स्ट जॉंस पब्लिक स्कूल से उसके आद मैंने क्लास 7 और 8 से संट जो से बडर्रगन से पढ़ाई किया था उसके बाद नाइन्थ में आज जी एन में एडविशन हुआ था टेंथ में मेरा 10 सीजी पी आया था और उसके अलावे कई अलम्पियाड भी निकाल चुका हूँ अगता है इसके बाद हमें आइटी से इंजिनिरिंग करने के बाद उसका दूस में जाना है मैं एक छोटा भाई है तेंथ में इस साल से बडर्रगन से पिता जी स्रिया निकुमार पांडे बडर्रगन नेशनल इंटर कॉलेश के में केंश्टी के लिक्ष्रेर है नहीं माता जी हूँ हमेशा हमको मोटिवेट करते रहते हैं और घर पर जाना रहते हैं मौसा और मौसी के यहां भी कापी मोटिवेशन मिलता रहता है इसकूल में हमेरे फिस्केल कमश्टी के सहते असीस वास्ता से वह हमेशा हमको मोटिवेट करते रहते थे हैं इसकूल में टेबल टेनिस में कम आज इतना topic खत्म करना है और वही topic मतलु खत्म करने का पड़ाई बन कर देते हैं तो जितना भी समय उसमें लगे क्या motivation के लिए कुछ करना चाहेंगे मतलु यह कि कभी भी कोई जट खराब जा रहा है तो उसको देख के दी मोटिवेट नहों, आपको आगे बढ़ने का सलाह देता है और प्रेड़ना देता है कि आप आगे और अच्छा करिए आपके मेहनत में कुछ कमी रहा गईती तो उसको देखके मतलब अगली बार आप उसमें सुधार करिए आपके अगली बार आपके अच्छे माँ सासे के